Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग UP PCS 2021 की टेस्ट सीरीज़ में टेस्ट फोर इसमें सॉल्व करेंगे। इसमें हम लोग ज्योग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उन्हें डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें है, साफ रात मेघीय रातों यानी बादलों वाली रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है। ऑप्शंस हैं संघनन के कारण, विकिरण के कारण, आपतन के कारण या फिर चालन के कारण। क्वेश्चन वन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, विकिरण के कारण। रेडिएशन के कारण जो साफ रातें होती हैं वो बादलों यानी मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती हैं। रीज़न ये है, होता यह है कि दिन के समय सूर्य की गर्मी से पृथ्वी की जो सतह होती है वो गर्म हो जाती है और रात होते होते ये जो गर्मी होती है, जो ऊष्मा होती है, वो विकिरण के रूप में वापस वायुमंडल में जाती है। ठीक है, वायुमंडल में ये चली जाती है। परंतु क्या होता है कि जब आसमान में बादल होते हैं तो चूंकि हम जानते हैं कि बादल जो होते हैं वो ऊष्मा के कुचालक होते हैं। ठीक है, अर्थात ये जो विकिरित हुई जो ऊष्मा है उसको वापस वायुमंडल में नहीं जाने देते हैं। इसके कारण होता यह है कि पृथ्वी की सतह का जो तापमान होता है वो जो है वो बढ़ा रहता है। ठीक है, तो इसलिए जो साफ रातें होती हैं जिनमें पूरी तरीके से विकिरण जो है विकृत हो जाती है ऊष्मा, तो वो जो है बादलों वाली रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शंस हैं, जलवाष्प निचले वायुमंडल की अति परिवर्ती गैस है, अधिकतम तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे पाई जाती है, शीत कटिबंध उभय गोलार्धों ध्रुवीय वृत्त एवं ध्रुवों के बीच उपस्थित हैं, जेट वायुधाराएं अत्यधिक ऊंचाई की हवाएं हैं जो धरातलीय मौसमी दशाओं को प्रभावित करती हैं। क्वेश्चन टू का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अधिकतम तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे पाई जाती है। तो ये जो स्टेटमेंट है वो इन चारों में गलत है। क्यों गलत है इसे देख लेते हैं। क्योंकि जो विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर, जब विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो तापमान धीरे धीरे कम होता जाता है। ठीक है, और जो औसत तापमान होता है वो विषुवत रेखा पर ना होकर के बल्कि कर्क रेखा और तथा मकर रेखा पर होता है। क्योंकि होता यह है कि इन पर जो सूर्य की किरणें होती हैं, कर्क रेखा और मकर रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं और जहाँ सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं तो वहाँ पे जो है तापमान अधिक होता है। तो इसलिए अधिकतम तापमान की जो मेखला है वो कर्क रेखा और मकर रेखा पर पाई जाती है विषुवत रेखा की अपेक्षा। और बाकी की यहाँ पे जो स्टेटमेंट है कि जलवाष्प निचले वायुमंडल की अति परिवर्ती गैस है, क्योंकि जो जलवाष्प होते हैं वो डिपेंड करती है टेम्परेचर पर, तो जैसा टेम्परेचर होता है वैसे ही जो है इवेपोरेशन की प्रोसेस होगी और उसी के अकॉर्डिंग जो जलवाष्प होती है वो उसका जो लेवल होता है वो चेंज होता रहता है। फिर यहाँ पे जैसे कहा गया है शीत कटिबंध जो होता है वो उभय, ये जो दोनों गोलार्ध होते हैं, ध्रुवीय वृत्त होते हैं, उनके बीच उपस्थित होता है। जेट वायुधाराएं अत्यधिक ऊंचाई की हवाएं होती हैं ये, और इनके द्वारा जो धरातल की मौसमी दशाएं होती हैं वो प्रभावित होती हैं। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन थ्री में है, हरित क्रांति में अत्यधिक उपज देने वाले उन्नत बीजों का प्रयोग हुआ जिनके लिए आवश्यक है। ऑप्शंस हैं कम उर्वरक तथा कम पानी, अधिक उर्वरक तथा कम पानी, कम उर्वरक तथा अधिक पानी या फिर अधिक उर्वरक तथा अधिक पानी। तो क्वेश्चन थ्री का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, अधिक उर्वरक तथा अधिक पानी। देखिए होता क्या है, पहले तो हरित क्रांति के जो जनक हैं उनके बारे में जान लें कि विश्व में हरित क्रांति के जो प्रणेता हैं, नोबेल पुरस्कार विजेता, वह हैं डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग, इनको माना जाता है। और इन्हीं का ही अनुसरण करते हुए अब भारत में अगर देखें तो भारत में 1960 में जो हरित क्रांति के जनक जो माने जाते हैं वो हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, हरित क्रांति का जो मेन पर्पस था वो ये था कि उन्नत बीज, उन्नत अधिक उपज देने वाले जो उन्नत बीज थे उनका प्रयोग किया गया। तो इसमें उनका प्रयोग किया गया और ख़ासकर गेहूं और कुछ धान की जो फसलें हैं उनमें जो है मुख्यतः उनकी फसलों को और ज़्यादा जो है उनकी उपज बढ़ा दी जाए, तो इस पर जो है हरित क्रांति का मेनली प्रभाव देखा गया और उसका यूज़ किया गया इसमें। इस ये इस हरित क्रांति में जो उन्नत बीजों का जो प्रयोग हुआ इसमें मेनली अधिक उर्वरक और अधिक पानी का प्रयोग होता है। ठीक है, तो ये इसके लिए जो है आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर में है, भारत में बागानी कृषि के अंतर्गत उगाई जाने वाली मुख्य फसलें हैं। ऑप्शंस हैं चाय, रबर, नारियल, कहवा, चाय, रबर, सूरजमुखी, सोयाबीन, चाय, केला, अंगूर, नारियल या फिर चाय, रबर, नारियल, सोयाबीन। क्वेश्चन फोर का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, चाय, रबर, नारियल, कहवा। तो ये जो चाय, रबर, रबर, नारियल, कहवा है ये बागवानी फसलें हैं और बागानी कृषि का संबंध बड़े-बड़े बागानों के रूप में की जाने वाली कृषि से होता है। इसमें होता यह है कि एक बार वृक्षों के बागान लगा दिए जाते हैं और कुछ समय के पश्चात तक कई वर्षों, कुछ समय के पश्चात कई वर्षों तक उनसे उत्पादन प्राप्त होता रहता है। ये जो, ये जो फसलें होती हैं ये मुख्यतः एक व्यापारिक कृषि है। तो इसमें व्यापारिक कृषि या बागानी कृषि के अंतर्गत चाय, रबर और नारियल कहवा आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पे कथन देख लेते हैं। चाय असम की मुख्य फसल है, कहवा तमिलनाडु की मुख्य फसल है, तंबाकू आंध्र प्रदेश में विस्तृत पैमाने पर उगाया जाता है और जूट छत्तीसगढ़ की मुख्य फसल है। तो यहाँ पे हमें कूट की सहायता से इसका आंसर देना है। तो देखिए इसमें है एक एवं दो, एक एवं तीन, एक एवं चार एवं दो एवं तीन।
तो क्वेश्चन फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, एक एवं तीन। देखिए जो पहला स्टेटमेंट है कि चाय असम की मुख्य फसल है, ये स्टेटमेंट सही है और देश में कुल उत्पादन में असम का साठ प्रतिशत के आसपास है, ठीक है, चाय की फसल का। और इसके बाद जो ती, तीसरा दिया गया है कि तंबाकू आंध्र प्रदेश में विस्तृत पैमाने पर उगाया जाता है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है क्योंकि तंबाकू जो है वो आंध्र प्रदेश की मुख्य फसल है और यहाँ पे ये विस्तृत पैमाने पर उगाया जाता है। और यहाँ पे जो बाकी के जो दो दिए हैं इन्हें भी देख लेते हैं। जो सेकंड में है कि कहवा तमिलनाडु की मुख्य फसल है, तो कहवा तमिलनाडु की नहीं बल्कि कर्नाटक की, कहवा कर्नाटक की मुख्य फसल है। और लास्ट में जो दिया गया है कि जूट छत्तीसगढ़ की मुख्य फसल है, ये छत्तीसगढ़ की नहीं बल्कि ये एक जो जूट जो है वो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल की ये प्रमुख फसल है, ठीक है। तो इसलिए क्वेश्चन फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, एक एवं तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में है दो राष्ट्रीय राजमार्ग कन्याकुमारी श्रीनगर राजमार्ग एवं पोरबंदर सिलचर राजमार्ग जो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर्गत निर्मित हो रहे हैं एक दूसरे से मिलेंगे। ऑप्शंस हैं भोपाल में, ग्वालियर में, झांसी में या फिर नागपुर में। क्वेश्चन सिक्स का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, झांसी में। कन्याकुमारी से श्रीनगर तथा पोरबंदर से सिलचर तक ये एक राष्ट्रीय राजमार्ग है जो कि जो है इनमें अगर देख लें कि कन्याकुमारी से श्रीनगर को उत्तरी दक्षिण जो है गलियारा भी कहा जाता है, ठीक है, और वही पोरबंदर से सिलचर को पूर्व पश्चिम गलियारा भी कहा जाता है। तो ये दोनों ही जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं वो झांसी में एक दूसरे से मिलेंगे। यहाँ पे जो कहा नहीं गया है कि जो कन्याकुमारी श्रीनगर राजमार्ग एवं पोरबंदर सिलचर राजमार्ग, ये जो दो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना जो के अंतर्गत ये निर्मित हो रहे हैं ये एक दूसरे से झांसी में मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन सेवन में है संसार का आर्द्रतम स्थान है, सबसे नमी वाला स्थान कौन सा है? ऑप्शंस हैं चेरापूंजी, मासिनराम, सिंगापुर और वायलील। क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, मासिनराम। संसार का सबसे आर्द्रतम स्थल जो है वो भारत के मेघालय राज्य में स्थित मासिनराम है। यहाँ पे अत्यधिक वर्षा की वजह से यहाँ पे आर्द्रता बहुत है, ठीक है, और ये संसार का सबसे नमी वाला जो है स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में है निम्नांकित में से कौन स्कैंडिनेवियन देशों के समूह में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शंस हैं डेनमार्क, फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन।
तो क्वेश्चन एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, फिनलैंड। स्कैंडिनेविया प्रायद्वीप में उत्तरी यूरोप में के जो आने वाले देश हैं उनको स्कैंडिनेवियाई देश कहते हैं और इसमें नॉर्वे, स्वीडन व डेनमार्क आते हैं। इसके अलावा तो इसमें फिनलैंड तो नहीं आता है, लेकिन जो फिनलैंड, आइसलैंड एवं जो फेरो है, ये जो द्वीप समूह है, ये जब इनके संग आते हैं तो इनको नॉर्डिक देश भी कहते हैं। ठीक है, तो इसलिए जो फिनलैंड है वो स्कैंडिनेवियन देशों के समूह में नहीं आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन में है व्हाइट पर्वत पाए जाते हैं। ऑप्शंस हैं कनाडा में, नॉर्वे में, रूस में या फिर यूएसए में। तो क्वेश्चन नाइन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, यूएसए में। यूएसए में व्हाइट पर्वत, ब्लैक पर्वत, ओलंपस पर्वत, आयस पर्वत, ये सब जो है और भी हैं, ये सब यूएसए में आते हैं। ठीक है, और जो बाकी हैं जैसे कनाडा, कनाडा में जो है कैमरून, केबीबाव पर्वत, पेली पर्वत और जो है ओ, ओगिलिव पर्वत, ये सब जो है वो कनाडा में आते हैं। रूस के जो हैं वो रूस के थोड़े से फेमस हैं, काकेशस पर्वत और यूराल पर्वत, ये रूस के पर्वत हैं। और फिर एंड में आता है नॉर्वे, नॉर्वे में आते हैं स्कैंडियन पर्वतमाला। ठीक है, तो जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि व्हाइट पर्वत कहाँ पे जो है पाए जाते हैं, तो ये यूएसए में पाए जाते हैं, व्हाइट और ब्लैक पर्वत। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। ऑप्शंस हैं आइसोबार वायुदाब, आइसोहाइट वर्षा, आइसोहेलाइन बर्फ वर्षा और आइसोबाथ गहराई। तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, आइसोहेलाइन बर्फ वर्षा। ये सुमेलित नहीं है, कैसे? क्योंकि जो आइसोहेलाइन है वो सागरों एवं महासागरों की लवणीयता को मानचित्र पर प्रदर्शित करने वाली रेखा होती है आइसोहेलाइन। ठीक है, तो ये सागरों और महासागरों की जो लवणीयता लवणीयता है उसको ये प्रदर्शित करती है। इसके जो अलावा बाकी की जो है उन्हें भी डिस्कस कर लें, जैसे कि यहाँ पे आइसोबार है। आइसोबार जो होती है ये किसी मानचित्र पर सागर तल के बराबर घटाए हुए वायुदाब से तुलनात्मक रूप में समान वायुदाब वाले जो स्थान है उनको मिला करके खींची जाने वाली एक रेखा है, समदाब रेखा, इसी वजह से इसको आइसोबार कहते हैं। तो ये वायुदाब से संबंधित है। उसके बाद है आइसोहाइट। आइसोहाइट जो होती है ये समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा होती है आइसोहाइट। और फिर लास्ट में आता है आइसोबाथ। आइसोबाथ जो है वो समुद्र तल के अंदर समान गहराई वाले क्षेत्रों को दर्शाने वाली रेखा है। गहराई, समुद्र तल के अंदर जो समान गहराई वाले जो क्षेत्र हैं उनको दर्शाने वाली जो रेखा है उसको आइसोबाथ कहते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन टेन का जो जो स्टेटमेंट है जो सही सुमेलित नहीं है ऑप्शन, वो है आइसोहेलाइन, जो कि सागरों की लवणीयता से संबंधित है, ना कि बर्फ वर्षा से। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं पे ही एंड होती है। Thanks for watching.